है काईस तो कैसे आप सब और इस वीडियों में बात करेंगे colorways 6.0 वर्सेस colorways 6.0.1 तो हमारे पास यहाँ पर realme 3 pro है जो की colorways 6.0 पे रान होता है और 5 और 5 प्रो के launch के साथ एक नया software version देखने के लिए मिलता है 6.0.1 तो दोनों वर्शन में क्या difference है क्या changes देखने के लिए मिलती है सारा कुछ इस वीडियों बताएंगे और प्रोजेक्ट एक्स के बारे में थोड़ा पहुत यहाँ पर बताएंगे आपको realme 3 pro में हाली में जो प्रोजेक्ट एक्स का फूल रॉम था वो लीक हो गया था और आई फॉर अन्वक सर के चैनल पर आपको वीडियो देखने के लिए मिलती है तो यहाँ पर मैं बताना चा के लिए मिला अब प्रोजेक्ट एक्स के साथ और भी बड़ा चेंज आपको देखने के लिए मिलेगा नए हमारे चैनल पर सब्सक्राइब नहीं किया तो इस तरह से सब्सक्राइब कर सकते हैं बिल आइकन को दबाईए औल की जिए साही नोडिविकरेशन आपको सबसे पह पास है रियल्मी 5 प्रो और इसमें नया वर्शन हो रहा है तो इसमें करके बता रहा हूँ यहां पर पहले आपको पहला जो चेंज देखने के लिए मिलेगा जो चार्जिंग अनिमेशन है जो वुक चार्जिंग जासे चार्ज करते हो तब यह अनिमेशन जो है आपको 6.0 म में आपको अलग देखने के लिए मिलेगा जो क्लॉक की स्टाइल है वह पहले वार्टिकल थी मतलब लंबी सी थी अब जो है यहां पर होरीजंटल आपको देखने के लिए मिलता है तो चलिए आगे बढ़ते हैं यहां पर दूसरे चेंज की बात करते हैं तो नया जो स्मार्ट लॉक का फीचर देखने के लिए मिल जाएगा स्मार्ट लॉक फीचर में होता यह है कि जैसे आप इसे आउन कर दोगे यहां पर फिंगर प्रिंट से और फेस अनलॉक से जो फोन अब अनलॉक नहीं होगी आपको फिर से आपका जो सिकुरिटी पैटन है या पिन ह है वो देखे आपको फोन को अनलॉक करना पड़ेगा तो यह स्मार्ट लॉक फीचर जो है आपको कलरोज 6.0 में नहीं देखने के लिए मिलता था लेकिन आप जो नया वर्शन आया है 6.0.1 का उसमें आपको देखने के लिए मिल जाएगा अब नेक्स्ट चेंज की अगर ब देखने के लिए नहीं मिलेगा तो जैसे नया कुछ अपडेट आएगा 6.0.1 का या जैसे आप रियल में 5 या 5 प्रोग खरी देंगे तो पहले आपको बाइडिफॉल्ट जो है यह वाली जो क्लॉक विजट है यह देखने के लिए नहीं मिलेगी और जो गूगल का सर्च ब है तो बडलो के लिए तो कोछी इस तरह से पहले आपको देखने के लिए मिलता था जो गूगल का सर्च बार देखने के लिए साथी में जो यहां पर वेदर का एक नया विजट एड़ा है वह आपको देखने के लिए अब अगर दूसरे चेंज की बात करें यहां पर एप डॉयर के लिए यहां पर एक शाइडव आती थी वह हट गई है एक अपर एरो है जो जिसकी पोजिशन चेंज हो गई है और जो यहां पर का कलर था वह ब्लैक था अब यहां पर मिलकी वाइट में मिलता है और यह आपको देता है एक अच्छा इंकूशन है आपको यहां पर material design या stock android जैसा ही लुक देखने के लिए मिलता है अब अगर एक चीज़ और notice करेंगे तो यहां पर home screen में पहले दो लेयर के icon packs आपको packs नहीं icons आपको देखने के लिए मिलते थे जो कि आप single layer आपको देखने के लिए मिलेगा smart assistant में आप देखेंगे कि यहां पर जो cards है वहां पर बहुत जादा rounded थे corners अब जो आपको यहां पर फ्लैट देखने के लिए मिलते हैं और जो आइकन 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 आपको देखने के लिए मिलता है जो toggles notification में आपको जो toggles quick setting toggles देखने के लिए मिलते हैं सारा कुछ आपको यहां पर design जो है आपको नया देखने के लिए मिलेगा और जो की एक welcome change है क्योंकि जो square type का आपको design देखने के लिए मिलता था वह बहुत ही पिकार टाइप पर लगता था मुझे personally अब जो यहां पर ज्य password में जैसे जाओगे और connection management में यहां पर गलत आ गया और आपने मेरा password भी देख लिया और connection management में जैसे जाएंगे यहां पर आपको देखने के लिए मिलेगा कि यहां पर आप speed restriction कर सकते हैं तो यह option पहले नहीं था अब अगर आप outspot से किसी को data आपना शेयर कर रहे हैं तो आप यहां पर अगर चाहे तो यहां पर speed भी रेस्टिक्ट कर सकते हैं जो कि बहुत बढ़िया एक change मैं आपको आपर बोल सकता हूं अब अगर next change की बात करेंगे यहां पर additional settings में जैसे जाओगे date and time में जाओगे तो यहां पर जो world clock wizard वाला setting था यह पहले भी था अभी भी ह लेकिन अब जो इसकी uses हो चुकी है practical uses वो थोड़ा से change हो चुका है तो wizard में जाने के बाद यहां पर एक world clock wizard अपने देखा होगा यहां पर आपको मिलता है तो अगर आप यह वाली wizard अब use करना चाहते हैं तो आपको जरूरत नहीं पड़ेगी कि आप इसे home screen पर ही setup करें क्य जैसे on करेंगे तो यहां पर आएगी जैसे आप home screen में जाओगे आपको यहां पर नया एक layout दिख जाएगा आपके home screen के जितने भी सारे layers होगे उसके बाद भी एक layer add हो जाएगा और आपके home screen में यह world clock visit नहीं दिखेगी और उसके बदले एक layer आपको मिल जाएगा home screen में अ convenience aid में smart sidebar में यहां पर एक नया option आपको देखने के लिए मिलता है option नया नहीं है option पूरा नहीं है फिर उसका practical uses यहां पर चेंज हो जाता है अब colorless six point में यह होता था कि smart sidebar को जैसे on करते थे by default यह वाली option भी on हो जाती थी मतलब only use the sidebar in और landscape mode ऐसा कुछ था अब horizontal हो चुका है अब आप इसे जो है by default इसे आप switch on या switch on भी कर सकते हैं मतलब अगर आप चाहे तो landscape में भी वो रहेगा और चाहेंगे तो जब वो vertical position में रहेगा मतलब portrait mode में जब रहेगा तब भी वो आपको sidebar दिख सकता है चाहे तो और नहीं चाह निकले मिलेगा जो की है hidden apps के बारे में तो आपको पता होगा यहाँ पर hidden app जो कि आप fingerprint से lock पहले नहीं कर सकते तो अगर fingerprint face screen password में जाएंगे settings में तो यहाँ पर आप देखेंगे कि नया option है जो की है fingerprint for hidden apps quick start तो यहाँ पर जाने के बाद आप कोई भी आपका कितने सारे भी fingerprint अबने add कि होंगे तो किसी भी fingerprint को आप assign कर सकते हैं और hidden app का जो एक folder बनता है उसे आप fingerprint से आप open कर सकते हैं जो कि पहले आप नहीं कर सकते थे तो यह वाला जो है नया add हुआ है अब जो next change के अगर बात करेंगे वह आपको settings panel में ही देखने के लिए मिलता है यह data के regarding है आप पूरे दिन में कितना data जो है यहाँ पर use करते हैं उसके restriction के regarding है तो dual cman mobile network में जाना है आपको नीचे में आपको दिखाएगा यहाँ पर जो reminder है daily data reminder यहाँ पर अप custom एक नया option जो add हो चुका है जो कि color wise 6.0 में आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा custom में जाके यहाँ पर आप daily data limit जो है अपने इस आपसे set करके रख सकते हैं जो कि मुझे नहीं पता कितना useful है पर यह जो है नया inclusion आपको देखने के लिए मिलेगा color wise 6.0.1 में अब अगर next change की बात करें वो भी आपको settings panel में ही देखने के लिए मिलता है और जो कि एक बड़ा welcome change है जिसकी बाद भी बहुत दिनों से हो रही थी और बहुत demand थी वो है battery में जाने के बाद settings में बैटरी में जाने के बाद अब आपको screen on time SOT देखने के लिए मिलता है जिया और साथी में यहाँ पर एक नया option भी आपको देखने के लिए मिलेगा जो कि recommended है intelligent power saver जो कि आप यहाँ पर नीचे देख पा रहे हैं और अब आप पूरा जो है आपका user screen on time कितना है और कितना आप expect कर सकते हैं आपका battery last करेगा वो सारा कुछ आपको data आप जो है battery section में ही द बता दी लेकिन आपको यह update कब देखने के लिए मिलेगा 6.0.1 का अपने realme 3 pro में X में या कोई भी realme के device में तो company अभी XT के launch में busy है और XT pro भी आने वाला है और जैसे कि मैं आपको कहा 13 September के launch event में आपको realme XT में dark mode देखने के लिए मिलेगा first look तो launch event को अगर आप follow करते है या नहीं करते हैं तो बात में भी आप किसी भी YouTube चैनल में आपको देखने के लिए मिल जाएगा dark mode का first preview तो कैसा लगा आपको यह वीडियो कमेंट में बता सकते हैं चैनल को subscribe कर सकते हैं मिलते हैं next वाले वीडियो में तब दक देखते रहे हैं